ओम अतुलित बलधामं हेमशैलावदेहं दनुजबनकृशानं बानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। देवी और सज्जनों, राम राज्य आने वाला है। राम राज्य जब आएगा तो सारे त्रिलोक में आनंद ही आनंद, उत्सव ही उत्सव होंगे। लेकिन आप अपना परीक्षण स्वयं करें कि राम आपके मन मंदिर में भी आ चुके हैं या नहीं। इसका एक प्रश्न पत्र आप बना लीजिए कि क्या आप दूसरे की उन्नति, प्रगति, मधुरता, विकास और अन्य अच्छी अच्छी गुणों को देखकर आप भी प्रसन्न हो रहे हैं या नहीं। यदि आप प्रसन्न हो रहे हैं दूसरे की उन्नति को देखकर, तो समझ लीजिए कि राम राज्य आपके घर तक, आपके मन मंदिर तक पहुंच चुका है। राम जी कब आएंगे? जब अतुलित बलधाम, ज्ञानी नाम अग्रगण्य, सकल गुण निधान हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर होगी। आप हर क्षेत्र में अग्रणीय होंगे जब हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर होगी और हनुमान जी आपको मिलाएंगे राम जी से, यानी कि आपके अंदर धर्म, सत्य, प्रेम, करुणा, धैर्य, संतोष आदि आदि सद्गुण आने लग जाएंगे। तो समझ लीजिए कि हनुमान जी की कृपा हो गई और हनुमान जी हर उस जगह पर हर समय विद्यमान होते हैं जहां राम जी की चर्चा चलती है।
तो आप अपना परीक्षण शुरू कर दीजिए रोज कि आप दूसरे की उन्नति प्रगति को देखकर मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं। अन्यथा प्रियवर, गीता और रामायण को हाथ में रखने के बाद भी अगर आप आनंदित नहीं हो रहे हैं तो शंख बजा रहे हैं, इति श्री महाभारत कथा। <laughs> तो आपके जीवन में महाभारत की कथा और लंका में जो राम और रावण के बीच युद्ध हो रहा है, आप अभी तक वहीं पर हैं। तो करिए इस पर विचार। ये तो मेरे थे विचार, आप भी करें इस पर विचार। स्वीकार कर लीजिए मेरा प्यार भरा नमस्कार स्वीकार। जय हिंद, जय देव भूमि उत्तराखंड और जय अखंड भारतवर्ष। जय हिंद।